नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे शिक्षक नियुक्ति के बारे में। बिहार में शिक्षक बनने की चाह रखने वाले अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी है। लंबे समय से इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों के लिए यह समय सबसे अनमोल है। गुरुवार को पटना हाईकोर्ट ने जैसे ही नियुक्ति प्रक्रिया पर लगी रोक को हटाया, वैसे ही अभ्यर्थियों के चेहरे पर खुशी की लहर साफ देखी जा सकती थी। ऐसे में अब सारा दारोमदार शिक्षा विभाग पर है कि वह शिक्षकों की नियुक्ति कितनी जल्दी करता है। इधर नियोजन प्रक्रिया को लेकर शिक्षा मंत्री ने कहा कि हमने इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी है। उन्होंने कहा कि 9 जून के बाद से आवेदन की प्रक्रिया जो है मांगी जा सकेगी। बिहार सरकार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने नेटवर्क 80 से बात करते हुए अपने इंटरव्यू में शिक्षक नियोजन के लिए सरकार की तैयारी के बारे में खुलकर बात की, जिसमें उन्होंने कहा कि सरकार 5 जून से इसकी प्रक्रिया शुरू कर देगी। वहीं पटना हाईकोर्ट ने दिव्यांग अभ्यर्थियों को आवेदन के लिए 15 दिनों का मौका भी दिया है, जिस पर बात करते हुए शिक्षा मंत्री ने यह भी बताया कि विभाग आज से ही इस प्रक्रिया में लगेगी। इस संबंध में विज्ञापन भी सरकार निकालेगी, जिसमें वैसे दिव्यांग अभ्यर्थी जो आवेदन देने से वंचित रह गए थे उन्हें आवेदन देने का मौके से अवगत किया जाएगा। शिक्षा मंत्री ने बताया कि सुदूर ग्राम के अभ्यर्थियों को ध्यान में रखकर भी कुछ फैसला लिया गया है। कभी अभ्यर्थी ऑफलाइन आवेदन देना पसंद करते हैं और अभी 8 जून तक प्रदेश में लॉकडाउन लागू है, इसलिए 9 जून से आवेदन प्रक्रिया शुरू की जाने की संभावना है। अदालत के आदेशानुसार 15 दिनों तक दिव्यांग अभ्यर्थियों के आवेदन लिए जाएंगे। मंत्री ने कहा कि कोरोना व अन्य कोई बाधा सामने नहीं आई तो 2 से 3 महीने के अंदर शिक्षा विभाग नियोजन की पूरी प्रक्रिया पूरी कर लेगा। वहीं मेरिट लिस्ट के फॉर्मेट से जुड़े एक सवाल के जवाब देते हुए शिक्षा मंत्री ने कहा कि 15 दिनों तक आवेदन लेने के बाद करीब एक सप्ताह उसे कंपाइल करने में लगेगा। वहीं अगले एक सप्ताह से मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। पहले प्रोविजनल मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी, जिसके बाद अगर किसी अभ्यर्थी को मेरिट लिस्ट पर आपत्ति दर्ज करानी होती है तो उस प्रक्रिया के लिए भी कुछ दिनों का समय दिया जाएगा, जिसके बाद अगले हफ्ते उसके निराकरण में शिक्षा विभाग जुटेगा। शिक्षा मंत्री ने बताया कि इन तमाम प्रक्रिया को देखते हुए 2 से 3 महीने के अंदर नियोजन प्रक्रिया पूरी करने की बात कही गई है। शिक्षा मंत्री ने यह भी बताया कि सरकार की तरफ से किया गया वादा उन्होंने पूरा किया और अदालत का फैसला आते ही शिक्षा विभाग इस प्रक्रिया में शुरू हो गया है। उन्होंने बताया कि छठे चरण में नब्बे हजार से कुछ अधिक नियुक्तियां प्रारंभिक विद्यालयों से संबंधित हैं, वहीं तीस हजार के आसपास माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों की नियुक्ति की जाएगी। इसके बाद बची हुई नियुक्तियों का आकलन कर सातवें चरण की नियुक्ति में सरकार जुट जाएगी। आपको बता दें कि बिहार में नब्बे हजार शिक्षकों की नियुक्ति का मामला लंबे समय से लंबित पड़ा था। इस मामले पर हर बार कोई ना कोई न्यायिक प्रक्रिया का मामला सामने आ रहा था, लेकिन अब यह साफ हो गया है कि बिहार में नब्बे हजार शिक्षकों की बहाली होगी। शिक्षक बनने की चाह रखने वाले अभ्यर्थियों के चेहरे पर लंबे समय के बाद एक खुशी की लहर देखी जा सकती है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बनी रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।